Hello Dosto, क्या आप डीजे का काम करते हो, लाइव प्रोग्राम्स के काम करते हो और आप एक ऐसा एम्पलीफायर ढूंढ रहे हो जो लाइव प्रोग्राम्स में मॉनिटर में भी चले, डीजे में भी चले और क्वालिटी काफी अच्छी हो, तो इस वीडियो में हम एक ऐसे एम्पलीफायर का Review करने वाले हैं जो डीजे में भी चलेगा और मॉनिटर में भी आप इसे चला सकते हो। तो बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त दिलीप परमार, आप देख रहे हैं dj Shakti. चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो डायनाटेक की तरफ से है पी डी पच्चीस सौ एम्पलीफायर और ये पूरा हमें फ्लाइट केस के साथ में ही मिलता है। और फ्लाइट केस के साइड में देखें तो हमें यहाँ पर हैंडल्स देखने को नहीं मिलते, दोनों साइड आप देख सकते हो। तो ये यार थोड़ा सा अजीब हो जाता है, मतलब इसे उठाए कैसे। तो अगर दोनों साइड हैंडल्स मिल जाते तो यार उठाने में हमें आसानी हो जाती। हालांकि इसमें हैंडल्स दिया गया है लेकिन फ्रंट वाले ढक्कन में दिया गया है, तो एक हाथ से हमें इसको उठाना पड़ता है, जैसे हम बैग उठाते हैं, ठीक है। बाकी फ्लैट केस के बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो इतना भी यार मजबूत नहीं दिया गया है, लेकिन एम्पलीफायर के हिसाब से सही है, ठीक है। बाकी साइड में हमें बटरफ्लाई वाले लॉक देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए अभी एम्पलीफायर के फीचर्स के बारे में बात करते हैं।
तो दोस्तों ये है हमारा डायनाटेक का पी डी पच्चीस सौ एम्पलीफायर। इसकी प्राइस भी जानेंगे और इसमें कितना लोड देना चाहिए सारी जानकारी मिलेगी। सबसे पहले स्पेसिफिकेशन की बात करें तो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज है। एस एन रेशियो यानी कि signal to noise ratio greater than 107 dB है। क्लास की बात करें तो क्लास ए बी का एम्पलीफायर है। डैम्पिंग फैक्टर की बात करें तो ग्रेटर देन 700 का डैम्पिंग फैक्टर 8 ओम्स पर हमें देखने को मिल जाता है। टी एच डी यानी कि टोटल हार्मोनिक डिस्टोर्शन 0.05% है। इसके अलावा इनपुट सी एम आर आर की बात करें तो greater than minus sixty five D B दिया गया है। इसके बाद स्लेव रेट की बात करें तो ग्रेटर देन 30 वोल्ट दिया गया है। उसके नीचे बात करें प्रोटेक्शन की तो thermal, DC, turn on bursts, subsonic और इनकरेक्ट लोड्स, ये सारे प्रोटेक्शन इसमें देखने को मिल जाते हैं। क्रॉसटॉक की बात करें तो ग्रेटर देन माइनस साठ डीबी दिया गया है। नेट वेट की बात करें तो 30 केजी है और ग्रॉस वेट की बात करें तो 33 केजी देखने को मिल जाता है।
तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर देखें तो हमें पावर ऑन ऑफ की स्विच देखने को मिल जाती है। तो स्विच की क्वालिटी अगर आप देखो तो काफ़ी यहाँ पर अच्छी दी गई है। और जैसे ही स्विच को ऑन करेंगे तो यहाँ पर डायनाटेक जो नेम लिखा है उसमें लाइट जलने लगती है। तो ये यार इसका लुक काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, ये जो डायनाटेक लिखा है वो स्टिकर ही है। यहाँ से अगर हम इसको इसको हम खींचेंगे, ठीक है, तो नीचे की साइड आप देख सकते हो एलईडीज दी गई है और ऊपर की साइड जो है डायनाटेक का ये स्टिकर लगाया है। तो यार अभी मैंने भी ये एम्पलीफायर नया लिया है तो इसमें कुछ अलग करते तो ये निकलना नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये जो यार निकल जाता है तो ये एक इसमें प्रॉब्लम है। बाकी लुक के मामले में यार आप देख सकते हो कितना बढ़िया लगता है, चमकीला हुआ, ठीक है। और उसके आगे देखे तो यहाँ पर हमें चैनल ए और चैनल बी दोनों के वॉल्यूम्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी स्मूथली काम करते हैं। बाकी यहाँ पर हम देखें तो सबसे ऊपर हमें प्रोटेक्ट की एलईडी देखने को मिलती है। तो एम्पलीफायर जब भी आप ऑन करोगे तो ये एलईडी जो है सबसे पहले जलेगी, ठीक है। जैसे कि अभी आपने देखा तो एम्पलीफायर में अगर कोई फॉल्ट होगा तो ये एलईडी जो है वो जलती ही रह जाएगी, ठीक है। मतलब ये पूरा प्रोटेक्शन में चला जाएगा। उसके नीचे हम देखें तो यहाँ पर हमें क्लिप की एलईडीज दी गई है। तो भैया ये एलईडीज जो है वो अगर रेड कलर में देते तो काफ़ी यार अच्छा रहता, मतलब हमें देखने में जो है दूर से भी जो है दिखाई देता है, ठीक है। इसमें जो है थोड़ा कलर अलग दिया है तो दूर से जो है दिखने में थोड़ा प्रॉब्लम रहता है। और सिग्नल की जो एलईडी है वो ब्लू कलर में हमें मिलती है, तो ये यार काफ़ी सही है। उसके नीचे एक्टिव, यानी कि जब भी एम्पलीफायर ऑन करोगे तो एक्टिव की दोनों एलईडी जलने लगेगी। उसके आगे देखें तो यहाँ पर पीडी पच्चीस सौ मॉडल नंबर मेंशन किया है और उसमें एलईडीज नहीं दी गई है। बाकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर 16 गेज की ग्रिल से ये पूरा जो है एम्पलीफायर बनाया है, तो बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी सही है। बाकी इस एम्पलीफायर में दो फैन देखने को मिलते हैं, तो फैन जो है वो आगे की साइड दिए गए हैं, ठीक है, एक यहाँ है और एक यहाँ है। ये जो है हवा को यहाँ से जो है पीछे की साइड धकेलते हैं और पीछे से जो है पूरा हीटिंग निकल जाता है, ठीक है। तो एम्पलीफायर जो है यार काफ़ी कूल रहता है, इसमें जो है कोई हीटिंग इश्यू नहीं आ रहा। तो पीछे की साइड दोनों तरफ हमें ग्रिल देखने को मिलती है और इसमें फैन आगे की साइड मिलते हैं, तो वहाँ से सारी हवा यहाँ से बाहर निकल जाती है। बाकी यहाँ पर हम जूम करें तो हमें यहाँ पर इनपुट के सॉकेट देखने को मिलते हैं, इनपुट ए, इनपुट बी। जो भी यार मिक्सर से आउटपुट निकलेगा वो यहाँ पर हम लगा सकते हैं। यहाँ से लिंक ए और लिंक बी, यहाँ से आप दूसरा एम्पलीफायर को लिंक कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर कुछ स्विचेस देखने को मिल जाती है तो वो भी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें हाई पास ए लिखी हुई स्विच मिल जाती है, उसके नीचे लो पास ए
और ये हाई पास और लो पास ये दोनों स्विच हमें दोनों चैनल में मिलती है। तो ये यार काफ़ी सही फीचर्स यहाँ पर हो जाता है, मतलब दोनों चैनल्स में आप अलग-अलग सेट कर सकते हो। अगर एक चैनल में टॉप चलाना है तो टॉप चला सकते हो, दूसरी चैनल में बेस चलाना है तो बेस चला सकते हो। तो दोनों के लिए स्विचेस अलग देखने को मिलती है। तो यहाँ पर ये जो हाई पास है आप देख सकते हो, यहाँ पर कुछ लिखा हुआ हमें मिलता है, ऑफ 35 हर्ट्ज और 80 हर्ट्ज। तो ये दोस्तों अगर आप टॉप चलाते हो इसमें, ठीक है, मिड के स्पीकर चलाते हो और उस स्पीकर में 35 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को कट करना चाहते हो या फिर 80 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी को कट करना चाहते हो तो ये स्विच को उस पर आपको सेट करना है, ठीक है। तो मान लीजिए अगर आपने टॉप यानी कि मिड के स्पीकर लगाए तो लो पास की स्विच को ऑफ रखना है और उसके बाद हाई पास की जो स्विच है उसमें 35 हर्ट्ज पर अगर आपने सेट कर दिया तो मिड के स्पीकर में 35 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी कट हो जाएगी। उसके बाद अगर आपने इस स्विच को 80 हर्ट्ज पर सेट किया तो मिड के स्पीकर में 80 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी कट हो जाएगी। तो ये स्विच भी यार काफ़ी कमाल की हो जाती है। तो दोनों चैनल में हमें ऐसी स्विच मिलती है। और बाकी यहाँ पर आगे देखें तो स्टीरियो, पैरेलल और ब्रिज तीनों मोड इसमें मिल जाते हैं। उसके आगे देखें तो गेन की स्विच है 1.4 वोल्ट, 32 डीबी और 26 डीबी। और यहाँ पर आप देख सकते हो डायनाटेक का लोगो मेंशन किया है और मॉडल नंबर मेंशन किया है, सीरियल नंबर यहाँ पर दिया है और आउटपुट पावर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर हम देखें तो लिमिटर की स्विच मिलती है और उसके बाजू में ग्राउंड और लिफ्ट की स्विच मिलती है। उसके आगे हम नजर डालें तो यहाँ पर आउटपुट ए का स्पीकॉन सॉकेट दिया है और उसके नीचे ब्रिज का अलग से आउटपुट देखने को मिल जाता है और उसके नीचे आउटपुट बी का हमें स्पीकॉन सॉकेट देखने को मिल जाता है। तो भैया इसमें बाइंडिंग पोस्ट हमें देखने को नहीं मिलता, तो अगर यार बाइंडिंग पोस्ट दे देते तो काफ़ी अच्छा रहता, क्योंकि अगर ये सॉकेट वगैरह कभी ख़राब हो गए तो बाइंडिंग पोस्ट में से हम तार लगाकर भी कनेक्शन कर सकते, लेकिन फिलहाल इसमें नहीं दिया गया। उसके बाद यहाँ पर पुश टू रीसेट की स्विच दी गई है। अगर एम्पलीफायर ट्रिप हो जाता है तो यहाँ से आप स्विच प्रेस करके फिर से रीसेट कर सकते हो। बाकी यहाँ पर पावर केबल के लिए सॉकेट दिया गया है और ये 220 से 240 वोल्ट तक आराम से एम्पलीफायर चल जाएगा। और इसका पावर केबल भी काफ़ी मजबूत हमें देखने को मिल जाता है, काफ़ी हैवी क्वालिटी में दिया गया है। तो पावर केबल मुझे काफ़ी पसंद आया।
तो दोस्तों अभी बात करते हैं कितने ओम्स पर कितना लोड देना चाहिए। तो 8 ओम्स पर पर चैनल 660 वोल्ट निकालता है। तो हमें इसमें अगर बेस के स्पीकर चलाने हैं तो साढ़े छः सौ वोट या फिर 700 वोट तक का कोई भी बेस का स्पीकर आप इसमें चला सकते हो।
तो जैसे कि यार आहूजा का जो साढ़े छः सौ वोट का बेस आता है, तो ऐसा एक बेस एक चैनल में, दूसरा बेस दूसरी चैनल में चला सकते हो, तो ये एट ओम्स पर काफ़ी बढ़िया चल जाएगा, ठीक है। और अगर आप सिंगल का मिड का स्पीकर, ठीक है, जो भी सिंगल वाले आते हैं, जैसे सिंगल का मॉनिटर हो गया पंद्रह इंच में, तो वो कितने आप इसमें चला सकते हो। तो अगर आपके पास आहूजा का ही एल पंद्रह एम बी छः सौ पचास स्पीकर है, ठीक है, जो साढ़े छः सौ वोट का आता है, तो ये भी इसमें चलेगा। इसके अलावा पी ऑडियो का जो बाईस छब्बीस आता है, ये भी आप इसमें चला सकते हो, ठीक है। तो एक चैनल में एक, दूसरे चैनल में दूसरा, मतलब साढ़े छः सौ वोट तक का लोड हम इसमें दे सकते हैं एट ओम्स पर। उसके बाद फोर ओम्स की बात करें तो फोर ओम्स पर ग्यारह सौ वोट पर चैनल निकालता है। तो इसमें क्या करना है, एक पूरा हमारा टॉप हो गया, उसमें एक स्पीकर 500 वोट का, नीचे का स्पीकर भी 500 वोट का और ऊपर 100 वोट की एच एफ हो गई। तो ये पूरा हमारा एक टॉप 1100 वोट का बन जाता है। तो ऐसा एक टॉप एक चैनल में, दूसरा टॉप दूसरी चैनल में लगा देना है। काफी अच्छी जो है क्वालिटी मिल जाएगी और आवाज भी नहीं फटेगी, आपको क्लिप तक जाने की भी जरूरत नहीं है। काफी बढ़िया जो है इसमें आवाज निकल जाएगा। उसके बाद बात करें टू ओम्स की, तो 1350 वोट पर चैनल निकालता है और इसमें हम चार टॉप चला सकते हैं। तो एक टॉप हो गया, उसमें ऊपर का स्पीकर 200 वोट का, नीचे का स्पीकर 200 वोट का और साथ में 40 या 50 वोट की एचएफ। तो पूरा हमारा एक टॉप साढ़े चार सौ वोट का हो गया, ठीक है। तो साढ़े चार सौ और साढ़े चार सौ ये दोनों हमारे टॉप हो गए। तो ये जो है टू ओम्स हो गया, ठीक है, क्योंकि अंदर चार स्पीकर लगे हैं। तो ऐसे दो टॉप एक चैनल में, दूसरे दो टॉप दूसरी चैनल में चला सकते हैं। तो ये जो है 900 वोट का लोड होता है और ये एम्पलीफायर 1350 वोट निकालता है। तो दोस्तों अगर इतना हेडरूम रखोगे तो टू ओम्स पर जो है एम्पलीफायर ज्यादा हीट नहीं होगा, ठीक है, और एम्पलीफायर की लाइफ भी जो है ज्यादा हो जाएगी। बाकी इसमें 300 प्लस 300 की मीड भी आप चला सकते हो, लेकिन फिर जो है एम्पलीफायर में हीटिंग का प्रॉब्लम रहेगा, ठीक है। तो ज्यादा जो है टू ओम्स पर लोड नहीं देना, 900 हजार वोट तक आप इसमें टू ओम्स पर चला सकते हो। और ये जो वोट मैंने बताए वो एम्पलीफायर के पीछे भी मेंशन किए हैं और एम्पलीफायर के साथ जो पेपर आता है उसमें भी यही वोट लिखे हैं। बाकी अगर आप इसकी वेबसाइट पर जाकर चेक करोगे तो उसमें वोट जो है कम लिखे हैं, ठीक है, मतलब शायद कोई मिस्टेक हो तो कंपनी वालों से रिक्वेस्ट है कि वेबसाइट में जो है वोट को सही लिख दे। तो अभी बात करें प्राइस की, तो छत्तीस हजार के आसपास ये एम्पलीफायर हमें मार्केट में देखने को मिल जाएगा। फिर थोड़ा बहुत प्राइस में ऊपर नीचे होता रहता है।
तो छत्तीस हजार में ये हमें फ्लाइट केस के साथ में मिलता है। लेकिन भैया इस प्राइस में फ्लाइट केस का पैसा कंपनी हमसे ही ले लेती है, क्योंकि यार छत्तीस हजार में जो है ये थोड़ा महंगा लगता है, क्योंकि इस प्राइस में अगर हम दूसरी कंपनी के एम्पलीफायर देखें तो पच्चीस सौ वोट हो गया, तीन हजार वोट हो गया, वो यार इससे सस्ते मिलते हैं। तो ये छत्तीस हजार लगाकर फ्लाइट केस का पैसा तो हमसे ही वसूला जा रहा है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, और ऐसे ही नए नए और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारी dj Shakti चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर देना, ताकि हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं जल्द ही एक नए वीडियो के साथ।